So hey everyone, welcome back, this is Shivam Shukla and you are watching Scope Education. तो आज की इस वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं कि how to study like a pro, मतलब कि कम समय में ज़्यादा सिलेबस कैसे कंप्लीट करें और ज़्यादा अच्छी पढ़ाई कैसे हम लोग प्रोडक्टिव कर सकें। क्योंकि क्या होता है, हर कोई बारह घंटे नहीं पढ़ सका सकता, इसलिए मैं चाहता हूँ कि मतलब कम समय में हम लोग ज़्यादा चीज़ें कवर कर लें। जैसे मैं करता हूँ, मैं भी कोई दस घंटे बारह घंटे नहीं पढ़ता हूँ, खींच के मैं मेरा मैक्सिमम जाता है छः से आठ घंटे, इससे ज़्यादा मेरा नहीं जा पाता, क्योंकि हर कोई नॉर्मल स्टूडेंट इतना ही पढ़ सकता है। ठीक है, वो बात अलग है अगर कोई जेई एस्पिरेंट है वो बारह चौदह घंटे पढ़ सकता है। जब हम भी जेई एस्पिरेंट होंगे इलेवन ट्वेल्थ में तो हम भी पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो आज मैं ये वीडियो टेंथ तक के लिए जो लोग मतलब छः घंटा आठ घंटा पढ़ना चाहते हैं तो उनके लिए मैंने वीडियो बनाई हुई है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो कुछ टिप्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि सिर्फ इस वीडियो को ना देखें, मतलब कि सिर्फ वीडियो देख करके चले जाना बेकार है, आपके लिए वीडियो बेकार है, आप इसको कट कर दीजिए। दूसरी टिप ये है कि आप फिक्स टाइम कर लीजिए कि आप कितना घंटा पढ़ सकते हैं। जैसे मेरा मैक्सिमम है कि मैं पढ़ सकता हूँ एक दिन में आठ घंटा, मतलब मेरी इतनी कैपेसिटी है मैं आठ घंटा पढ़ सकता हूँ। आठ घंटा अगर मैं पढ़ूँगा मुझे काफ़ी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, सब कुछ अच्छा रहेगा। और तीसरी चीज़ ये कहूँगा कि study in table and chair, मतलब टेबल और चेयर में बैठ करके पढ़ें, क्योंकि क्या होता है हम लोग लेट करके पढ़ते हैं तो सही नहीं रहता है वो। अगर अगर आपके पास टेबल चेयर नहीं है तो आप ज़मीन में सीधे स्ट्रेट बैठ करके पढ़ें, वो ज़्यादा प्रोडक्टिव होगा आपके लिए। तो चलिए देखते हैं हमारी टिप नंबर वन। तो टिप नंबर वन ये है कि रिवीजन आपको डेली करना है, क्योंकि रिवीजन करेंगे तभी चीज़ें आपको लॉन्ग टर्म तक याद रहेंगी, लंबे समय तक। अगर रिवीजन नहीं करेंगे तो नहीं याद रहेगा। रिवीजन कैसे करते हैं वीडियो मैं बना चुका हूँ, यहाँ पे मैं पूरा एक्सप्लेन नहीं करूँगा, बहुत टाइम लगेगा, आप उसे देख सकते हैं। सेकंड आता है मेक योर ओन नोट्स, खुद के नोट्स बनाओ, ये नहीं दूसरों के बनाओ। एन सी ई आर टी से बना सकते हो, किसी भी बुक से बना सकते हो। नोट्स कैसे बनाते हैं वो भी वीडियो बना चुका हूँ। अगर आप खुद के नोट्स बना लेते हो तो आपको वीडियो देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप खुद के नोट्स बना रहे हो तो उन्हीं से रिवीजन करना चाहिए हमें, ना कि बुक से करना चाहिए। और रिवीजन के लिए आप एक बार चाहो तो देख सकते हो वीडियो कि दो तरीके के मैंने रिवीजन में बांटा हुआ है उस वीडियो में, एक्टिव रिवीजन और पैसिव रिवीजन, जिसमें कैसे हम लोग करते हैं। एक्टिव रिवीजन में कुछ सब्जेक्ट आ जाते हैं और पैसिव रिवीजन में कुछ सब्जेक्ट आ सकते हैं। तो अगर आपके पास टाइम हो तो आप ही वो वीडियो देख सकते हो, नहीं तो मत देखो, कोई बात नहीं। रिवीजन आप नॉर्मल जैसे करते हो कि रोज़ डेली उस तरीके से करना और सभी सब्जेक्ट का करना, ये नहीं कि आप एक दो तीन चार कुछ ही सब्जेक्ट का, सब सब्जेक्ट का करो और एक फिक्स टाइम है, मतलब इतने से इतने बजे मुझे रिवीजन करना है। फिर टिप टू आती है स्टडी डेली, डेली पढ़ना पड़ेगा। देखो अगर तुम ज़्यादा अच्छा प्रोडक्टिव कम समय में ज़्यादा पढ़ना चाहते हो तुम्हें डेली पढ़ना पड़ेगा, डेली हर किसी का चैप्टर कंप्लीट करना पड़ेगा, तभी तुम कर पाओगे। ये नहीं कि एक दिन पढ़ा तीन दिन नहीं पढ़ रहा है, एक दिन पढ़ा तीन दिन नहीं पढ़ रहा है। और खुद से पढ़ने की कोशिश करो। जो सेकंड पॉइंट है try to study by yourself. क्योंकि क्या होता है क्या हम लोग आजकल ऑनलाइन का ज़माना है, तो ऑनलाइन जब मोबाइल से पढ़ने जाते हैं, यूट्यूब खोलो, कोई ना कोई डिस्ट्रैक्शन वीडियो हो जाता है, बहुत से बच्चे वहीं डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। तो अगर कुछ भी नया पढ़ने जा रहे हैं तो पहले आप खुद से एक बार ट्राई करें, एन सी ई आर टी की बुक पढ़ लें या आपकी कोई रेफरेंस बुक है वो पढ़ लें। जब समझ में ना आए तब आप मोबाइल पर जाएँ। अगर आपका ट्यूशन हो तो आप उसमें मतलब थोड़ा कम ध्यान दें, क्योंकि कम करना है पहले हमें डिस्ट्रैक्शन। अवॉइड कैसे करते हैं हम स्मार्टफोन डिस्ट्रैक्शन, वो भी मैं वीडियो बना चुका हूँ। लेकिन कोई ये मत समझना कि मैं तीन वीडियो बोल चुका कि अरे भाई ये तो अपने वीडियो यहाँ पे स्पॉन्सर कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं, मैं बस आपको हेल्प कर रहा हूँ। टिप थ्री आती है कि स्टडी और वीक टॉपिक्स इन मॉर्निंग। जो आपके मतलब कमज़ोर टॉपिक्स है जिनमें आपको डिफ़िकल्टी लगती है उन्हें आप सुबह सुबह पढ़ें, और जो आपके आसान टॉपिक्स हैं उन्हें आप रात में पढ़ें और ब्रेक ना लें पढ़ाई करते वक्त, क्योंकि क्या होता है हम लोग जैसे हम लोग किया कि एक घंटा पढ़ेंगे, दस मिनट का ब्रेक लेंगे, वो दस मिनट का ब्रेक कब एक डेढ़ घंटा चला जाता है नहीं पता चलता। जब थक जाओ तो पूरा एक घंटे का ले लो, मतलब कि अब मुझे पढ़ना ही नहीं, अब मेरा बाद में जब मन करेगा तब मैं पढ़ूंगा, नहीं तो नहीं पढ़ूंगा। और मैंने बता दिया वीक टॉपिक्स को मॉर्निंग में और जो स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स हैं उनको नाइट में, ठीक है। फिर इसके बाद आता है ऑल सब्जेक्ट को इक्वल इंपॉर्टेंस दीजिए, क्योंकि अगर आप बोर्ड में हैं तो ये समझ लीजिए अगर आप सब सब्जेक्ट को इक्वल इंपॉर्टेंस नहीं देंगे तो आप पास भी नहीं हो पाएंगे, क्योंकि जितना इंपॉर्टेंट मैथ है उतना इंपॉर्टेंट हिंदी है, क्योंकि इन सब का सब परसेंटेज मिला करके बनता है। तो प्लीज़ इन टिप्स को फॉलो करिएगा। होप वीडियो पसंद आया, अगर पसंद आया तो लाइक करिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद।